हेलो my dear students, एक बार फिर से आप सभी का Dream Classes में स्वागत है। और अभी हम लोग स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं OPTICS प्रकाशिकी, और ये OPTICS का अध्याय तीन है जिसमें हम एक छोटे से टॉपिक को कवर करेंगे, प्रिज्म। यहाँ से हर एक एग्जाम में टू से थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हर एक बोर्ड एग्जाम में। प्रिज्म बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही हाईलाइटेड टॉपिक है ये हमारा। जैसा कि आपको स्क्रीन पे हमारा पीडीएफ दिख रहा है, इस पीडीएफ को आप परचेज करके अपने व्हाट्सएप पे भी मंगवा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। वीडियो को देखते रहिए, क्लास करते रहिए। बीच में हमारा हेल्पलाइन नंबर दिखेगा, आप वहाँ पे कांटेक्ट करके आप हमारे नोट्स को पूरा कंप्लीट नोट्स किसी भी सब्जेक्ट का टेंथ इलेवन ट्वेल्थ को मंगवा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं डियर स्टूडेंट्स। प्रिज्म बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्लास है ये हमारा। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है प्रिज्म के बारे में कि किसी कोण पर झुके। देखो एक तो ये डेफिनेशन है, एक डेफिनेशन जो हमने बचपन में पढ़ा था, हमने नाइन टेंथ में पढ़ा था, हम उसको भी पढ़ाएंगे। पहले जो डेफिनेशन हमने लिखा है थोड़ा सा क्रिटिकल है, बट उतना नहीं पढ़ सकते हम। किसी कोण पर झुके दो समतल अपवर्तक सतह से घिरे किसी पारदर्शी माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। ठीक है, ये आपका अभी का डेफिनेशन है, इसको ही पढ़ना है कि किसी कोण पर झुके दो समतल अपवर्तक सतह से घिरे हुए पारदर्शी माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। लेकिन हम कहेंगे कि किसी कोण पर झुके दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे किसी पारदर्शक माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। ये हमने पहले पढ़ा था, नाइन टेन में पढ़ा था हमने कि किसी कोण पर झुके दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे किसी पारदर्शक माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। अब देखिए, जिसमें आपको ये अपवर्तक सतह दिख रहा है, ठीक है, ये अपवर्तक सतह दिख रहा है, ए जो है वो प्रिज्म का कोण है, उसे हम अपवर्तक कोण भी कह सकते हैं। बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। ये आपको अपवर्तक सतह दिख रहा है, ये आपको अपवर्तक सतह दिख रहा है, ये हमारा बेस है, आधार, ठीक है। और ये जो एंगल आपको दिख रहा है वो प्रिज्म कोण या अपवर्तक कोण भी कह सकते हैं। तो याद रखिएगा, बहुत ही हाईलाइटेड लाइन है ये। हो सकता है कि ये आपको OBJECTIVE में पूछ दे कि बाबू प्रिज्म ऐसे दे दे कि इनमें से कौन प्रिज्म का डेफिनेशन है। किसी कोण पर झुके दो समतल अपवर्तक सतह के से घिरे किसी पारदर्शी माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। ये अपवर्तक सतह एक ये हो गया, एक ये हो गया, ये हमारा बेस आधार हो गया, यहाँ पर जो एंगल है वो प्रिज्म कोण या अपवर्तक कोण आप कह सकते हो। अब आपने सुना होगा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ये आपने ये भी सुना था कि इसमें कुल सात रंग होते हैं। तो हम इस चीज़ को थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या है। ठीक है, डिस्पेरेशन ऑफ लाइट। रेडी हो? तो कहा गया था कि जब श्वेत प्रकाश, समझिएगा इस चीज़ को, इस लाइन को आप समझिएगा, इसके लैंग्वेज को समझिएगा, बहुत ही Dream Classes एक ऐसी टीम है जो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बच्चों को पढ़ाती है। ज़्यादा उनको तड़ोड़ मड़ोड़ के ऐसा नहीं कि बहुत कुछ पढ़ा दिया हमने और बच्चा समझ नहीं रहा है, this is not fair, this is not good. इसलिए हम लोग कम से कम कोशिश करते हैं कि हमारा जो नोट्स भी होता है ना वो बिल्कुल उसमें इतना बारीकी से लिखा होता है कि जो बच्चा अभी भी नहीं पढ़ा है ना वो भी नोट्स को परचेज करके पढ़ाई कर सकता है, ठीक है। परचेज इसलिए करना पड़ता है क्योंकि मेहनत मेहनत काफ़ी लगता है नोट्स को बनाने में, काफ़ी समय लगता है, पूरी टीम काम करती है तब ये नोट्स रेडी होते हैं, ठीक है। Description sorry dispersion of light, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। कहा गया है कि जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है, जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वह अपने साथ, देखिए जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वह अपने सात अवयवी रंगों में विभक्त हो जाती है, अब अब अपने सात अवयवी रंगों में घट टूट जाती है। इस घटना को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहा जाता है। इन सातों रंगों को जिस पर्दे पर उतारा जाता है, ये उतारा जाता है, यहाँ पर मिस्टेक है, उसे स्पेक्ट्रम वर्ण पट कहा जाता है। इन सातों रंगों को जिस पर्दे पर, इन सातों रंगों को जिस पर्दे पर उतारा जाता है, जी हाँ डियर स्टूडेंट, उन्हें हम स्पेक्ट्रम वर्ण पट कहा जाता है, उन्हें हम वर्ण वर्ण पट कहते हैं, ठीक है। याद रखिएगा कि इसमें जो सात रंग होते हैं उनको कहा जाता है वैजानी पिनाला, ठीक है, याद रखिएगा, लिख लीजिएगा बैजानी पिनाला। इसमें जो आपको दो चीज़ें दिख रही है, सॉरी, हाँ, ये हमारा बैगनी है और ये हमारा लाल है, ठीक है। वैजानी पिलाना रेड और बैगनी, लाल और बैगनी। इसका जो तरंग दैर्ध्य है वो अधिक है, प्रकीर्णन कम है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य अधिक है, प्रकीर्णन कम है। इसका जो तरंग दैर्ध्य है ये कम है और प्रकीर्ण, सॉरी, तरंग दैर्ध्य कम है, प्रकीर्णन ज़्यादा है। याद रखिएगा दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट हो जाता है। और ये जो आपको एरिया दिख रहा है जहाँ पे सातों रंगों को उतारा गया है, उसको क्या कहा गया है बाबू? वर्ण पट कहा गया है। जब श्वेत प्रकाश की किरण प्रिज्म में आकर गुजरती है तो गुजरने के बाद वो अपने इस ओर ऐसे ना जाकर अपने सात अवयवी छोटे छोटे रंग, सात अपने रंगों में विभक्त हो जाती है। और जिस, जिस पर्दे पर इसको उतारा जाता है उसे स्पेक्ट्रम वर्णपट कहते हैं। देखो ये आपको लिखा हुआ है बैजानी पिनाला, ठीक है, वैजानी पिनाला इसको हिंदी में कहा जाता है, ठीक है, बैजानी पिनाला। याद रखिएगा इस चीज़ को कि प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में कुल कितने रंग होते हैं, तो सात रंग होते हैं। सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य किसका होता है? लाल रंग का। सबसे कम बैगनी का। सबसे ज़्यादा प्रकीर्णन किसका होता है? बैगनी का। तरंग दैर्ध्य सबसे, सॉरी, सबसे ज़्यादा प्रकीर्णन किसका होता है? बैगनी का। और सबसे कम प्रकीर्णन लाल रंग का। यानी ये वाला, सॉरी, ये और ये एक दूसरे के जस्ट अपोजिट होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब कहा गया कि तरंग दैर्ध्य के बढ़ने से अपवर्तनांक के मान, अपवर्तनांक का मान जो है वो घटता है। देखिए तरंग दैर्ध्य को अगर हम बढ़ाएंगे तो ये जो है ये भी बढ़ेगा, नहीं तो ऐसे जो कर्व है वो घटेगा। तो कहा गया है कि अपवर्तनांक, सॉरी, कहा गया है कि तरंग दैर्ध्य के बढ़ने से, तरंग दैर्ध्य को हमने लैम्डा से सूचित किया है, तरंग दैर्ध्य के बढ़ने से अपवर्तनांक के मान में, जिसको हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं, तो म्यू समानुपात वन बटे लैम्डा, ठीक है, यानी ये एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो कहा गया है कि तरंग दैर्घ्य के बढ़ने से अपवर्तनांक का मान घटता है, याद रखिएगा इस चीज़ को, हमेशा याद रखना है इस चीज़ को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी, आपतन कोण तथा विचलन कोण के बीच रिलेशन, ठीक है। आपतन कोण और विचलन कोण के बीच की तुलना करे, संबंध ज्ञात करे। यहाँ तक क्लियर हो गया प्रिज्म। ये अध्याय तीन है, देखिए नोट्स आपको स्क्रीन पे ही दिख रहा है, ठीक है। बहुत ही बारीकी से हमारी टीम आपको इस नोट्स को बनवाती है, आप इसको प्रिंट आउट भी करवा सकते हो, कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है, बहुत आसान तरीके से। और हाँ, क्वालिटी बहुत अच्छा रहेगा प्रिंट आउट में, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। देखिए आपतन कोण तथा विचलन कोण के बीच संबंध, मैं इसको थोड़ा सा जूम करके भी कर रहा हूँ, थोड़ा सा सॉरी छोटा करके कर रहा हूँ ताकि फोटो और डेफिनेशन दोनों एक साथ दिखे। कहा गया है जब प्रकाश, जब प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वह विचलित हो जाती है। विचलित मतलब सीधे ना जाकर देखो ऐसे घूम गई। जब प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वह विचलित हो जाती है। जैसे जैसे आपतन कोण के मान को बढ़ाया जाता है विचलन कोण का मान घटता जाता है। यहाँ पर देखो ये ऐसे यही वाला कि आप अपवर्तनांक बढ़ाएंगे तो तरंग दैर्घ्य के बढ़ने से अपवर्तनांक का मान घटता है। वही वही कंडीशन यहाँ पे भी आ रहा है कि जब प्रकाश प्रिज्म से गुजरती है तो वह विचलित हो जाती है और जैसे जैसे आपतन कोण के मान को बढ़ाया जाता है विचलन कोण का मान घटता जाता है। किसी खास आपतन कोण के लिए विचलन कोण का मान न्यूनतम होता है। इस स्थिति को न्यूनतम विचलन की स्थिति कहा जाता है और निचलन न्यूनतम विचलन की स्थिति में आपतन कोण का मान निर्गत कोण के मान के बराबर होता है। अब देखो यहाँ पर कुछ बातें आपको दी गई, इसको मैं और छोटा करता हूँ, सॉरी इससे छोटा होगा नहीं। ये जो है ये डेविएशन है, ये आपका विचलन कोण है, क्लियर है। I one जो है वो आपतन कोण है, आई टू जो है मतलब जाने वाला कोण, और आई टू जो है वो निर्गत कोण है, ठीक है। तो समझिएगा इस चीज़ को कि किस तरह से घटना घटती है। कि देखो यहाँ से प्रकाश हमने डाला, प्रकाश को रियली में ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन वो विचलित हो जाती है, विचलित हो जाती है यानी इस ओर आके, ठीक है, वो इधर चली जाती है। तो ये जो कोण हमारा हो गया I one जो हो गया वो हमारा आपतन कोण हो गया, आई टू जो है ये हमारा विचलन कोण है, क्योंकि विचलित होने के बाद वो इस ओर आ जाती है, तो ये हमारा आई टू जो है वो निर्गत कोण हो जाती है, सॉरी निर्गत कोण। और रियल में जाना चाहिए था किसको, ऐसे, ठीक है, तो ये जो है वो ऐसे जाना चाहिए था, यानी ये जो डेविएशन हो गया ये हमारा विचलन कोण हो गया। इस फिगर में आप समझ सकते हो।
तो कहा गया है कि न्यूनतम विचलन की स्थिति में जब न्यूनतम विचलन होगा तो आई आर आई वन और आई टू आपस में बराबर होगा, या आर वन या are to आपस में बराबर होगा, या डेविएशन या डेविएशन यम आपस में बराबर होगा। तो आपको इस तरह का ग्राफ आपको देखने को मिलेगा कि deviation is equal to deviation M, I one बराबर आई टू, आर वन बराबर are to, ये आपतन कोण को आई और ये विचलन कोण को डेविएशन कहा गया है, तो इस तरह से ये विचलित हो जाएगी आपका। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, कोई बड़ी बात नहीं थी। आपतन कोण तथा विचलन कोण के बीच रिलेशन हमें फाइंड आउट करना है और ये आपको फिगर के हिसाब से आप अच्छे से बना सकते हो, बिल्कुल समझ में आ सकता है। डेफिनेशन को अच्छे से पढ़िए, बिल्कुल समझ में आएगा कि किस तरह से ये डेविएशन हो रहा है, किस तरह से ये विचलन हो रहा है, किस तरह से आपतन कोण आया, किस तरह से निर्गत कोण गया। क्लियर है? हाँ, यहाँ पर भी देखो इस ओर, सॉरी इस ओर से ऐसे आना चाहिए था बट ये इधर चला गया। ठीक है, तो ये विचलन हो रहा है इस तरह से। अब देखो ये कुछ बातें हम इसमें देख लेते हैं कि अगर प्रिज्म के आधार पर का कोण बराबर होता है तो प्रिज्म के अंदर की किरण प्रिज्म के आधार के समानांतर होती है। कहा गया यदि प्रिज्म का जो वेश होता है, बेस जो होता है, उसका आधार जो होता है, उस पर जो एंगल बनेगा प्रिज्म के, यदि अगर प्रिज्म के आधार पर का कोण बराबर होता है तो प्रिज्म के अंदर की किरण प्रिज्म के आधार के समानांतर हो जाती है, पैरेलल हो जाएगा, समानांतर हो जाएगा। इस चीज़ को ये इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा, अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। ये जो टॉपिक है इसको हम अगले क्लास में करेंगे, फिलहाल ये एक छोटा सा टॉपिक था, फिलहाल आप इतना करो, ये ये चीज़ें थोड़ा सा समझो कि किस तरह से विचलन हो रहा है, किस तरह से विचलन कोण बन रहा है, किस तरह से आई मीन किस तरह से आपतन कोण आ रहा है, किस तरह से निर्गत कोण बन रहा है, किस तरह से डेविएशन हो रहा है, विचलन कोण बन रहा है। ठीक है, ये ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, अगर ये आपसे पूछ देगा तो ये एग्जाम के लिए दो मार्क्स का क्वेश्चन है, टू मार्क्स का क्वेश्चन है। तो फिलहाल आप इतना कवर करो, अगले क्लास में हम लोग प्रिज्म से रिलेटेड एक और वीडियो बनाएंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। कम से कम दो से तीन क्लासेज होगी प्रिज्म की, बस ज़्यादा नहीं। ओके डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले क्लास में।